अगर आप चमकदार और बेदाग स्किन चाहती हैं तो ये आपकी स्किन पर नेचुरल ग्लो लाने के साथ साथ आपके चेहरे से, आपकी स्किन से दाग धब्बों को दूर करेगा और pigmentation के अगर ज़िद्दी सालों पुराने निशान जमे हैं तो उन्हें भी ख़त्म करने में बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। ज़िद्दी निशान है जो कि हटने का नाम ही नहीं ले रहे हैं तो उसके लिए ये बहुत ही कारगर है। ये आपके चेहरे पे बहुत ही ज़्यादा ग्लो और हाइड्रेशन लेकर आएगा, साथ ही साथ आपके चेहरे के कलर को फेयर करेगा, आपके चेहरे को पिंकिश बनाएगा। Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपके साथ बहुत ही यूनिक और अमेजिंग रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि आपके चेहरे और आपकी स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। ये आपके चेहरे से मुहासों को जड़ से ख़त्म करेगी, dark circ पे वर्क करेगी, डार्क स्पॉट्स पे वर्क करेगी। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हम इस रेमेडी को किस तरह से बनाएंगे। इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए चुकंदर यानी कि बीटरूट। बीटरूट में विटामिन ए होता है, विटामिन सी, विटामिन के भरपूर मात्रा में होता है। यह हमारी स्किन को चमकदार बनाता है और हमारी स्किन से दाग धब्बों को ख़त्म करता है। तो यहाँ पे हम एक मीडियम साइज़ का बीटरूट ले लेंगे, उसको अच्छे से वॉश कर लेंगे और उसको पील ऑफ कर लेंगे, सारा छिलका उसका अलग कर लेंगे। और फिर हमें एक ग्रेटर लेना है और उसे ग्रेट कर लेना है। गाइस, बीटरूट के हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। यह हमारी स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। हमारे चेहरे पे, हमारी स्किन पे ग्लो लेकर आता है, पिंकनेस लेकर आता है। स्किन पे अगर ड्राइनेस है तो ये उसे दूर करता है और हमारी स्किन से एजिंग को रिड्यूस करता है। यानी उम्र से पहले आपकी स्किन लूज़ होने लग गई है या ढीली नज़र आने लगी है तो ये आपकी स्किन में कसावट लेकर आएगा, आपकी स्किन को टाइट बनाता है। सो गाइज, यहाँ पे मैंने चुकंदर को ग्रेट कर लिया। अब हमें एक बाउल लेना है और चुकंदर को इस तरह से हाथ में लेना है और उसका पूरा जूस हमें अलग कर लेना है। आप किसी छलनी की हेल्प से भी इसका जूस अलग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसका जूस अलग कर लिया है गाइस। अब हमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेना है एलोवेरा जेल। एलोवेरा आपकी स्किन को हाइड्रेशन और पोषण देता है, आपकी स्किन का कालेपन को दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। एलोवेरा जेल उम्र के बढ़ते संकेतों जैसे फाइन लाइंस, रिंकल, झुलसी हुई स्किन को रिमूव करता है और डेड स्किन को हटाकर समय से पहले बूढ़ा होने से रोकता है। सो गाइस, यहाँ पे मैंने वन टीस्पून फुल भर के एलोवेरा जेल का ले लिया है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेना है हमें शहद यानी कि हनी। शहद में एंटी एजिंग प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है। यह हमारी स्किन के हाइड्रेशन को मेंटेन करके रखता है। इसमें सिलिकॉन पाया जाता है जो हमारी स्किन में कसावट देता है, हमारी स्किन को टाइट करता है और हमारी स्किन से कालेपन को दूर करता है। हाफ टी स्पून मैंने शहद को ले लिया है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेना है हमें विटामिन ई का एक कैप्सूल। इसे कट करेंगे और इसका सारा ऑयल हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेना है आमंड ऑयल यानी कि बादाम का तेल। हाफ टी स्पून हम बादाम का तेल लेंगे और उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। ये विटामिन ई से भरपूर होता है। ये हमारे चेहरे पे जितनी भी tanning और कालापन है उसे दूर करता है। हमारी स्किन की, हमारे चेहरे की फाइन लाइंस, Wrinkles, झुर्रियों को हटाकर स्किन को ब्राइट करता है। अब सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
गाइस यहाँ पे आपको बराबर चलाते हुए पाँच मिनट तक इसको अच्छे से फेंटना है और सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है गाइस। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बस इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया हमारी रेमेडी बन के तैयार हुई है। ये हमारी स्किन पे, हमारे चेहरे पे बहुत ही मैजिकल वर्क करेगी। सो गाइज यहाँ पे रेमेडी बन के तैयार है। ये आपके चेहरे पे, आपकी स्किन पे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देगा। आपकी झुर्रियों पे, आपके रिंकल्स पे बहुत ही मैजिकल वर्क करेगा। आपकी स्किन से दाग धब्बों को रिमूव करेगा। बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन टाइट हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा शाइन करने लगेगी, ग्लो करने लगेगी। आपके चेहरे पे पिंकनेस आ जाएगी। झुर्रियों के ऊपर, रिंकल्स के ऊपर, दाग धब्बों पे बहुत ही अमेजिंग वर्क करेगी ये। सो गाइज आप इसको एक साथ बना के स्टोर करके फ्रीज में रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएगी और ये पाँच से सात दिन आराम से चलेगी। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हमें इसे अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है, उसके बाद में इस क्रीम को लेना है और अपने चेहरे पे डॉट डॉट करके लगाना है और सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे मसाज करनी है। पाँच मिनट तक आपको धीरे धीरे मसाज देनी है अपने पूरे चेहरे पे। आप चाहें तो अपने हाथों पैरों पे भी इसको लगा सकते हैं। आपके चेहरे पे जहाँ फाइन लाइंस है, आँखों के आसपास, लिप्स के आसपास, फॉरहेड पे, सभी जगह आप अच्छे से इसको लगाइए और पाँच मिनट तक मसाज कीजिए। फिर आपको इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद में नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लेना है। गाइज़ आपको इस क्रीम को दिन में दो बार अप्लाई करना है, एक बार आपको मॉर्निंग में और एक बार आपको रात को सोते समय। रात को सोने से पहले इसी तरह आपको अपने चेहरे पे लगा के इसको मसाज देनी है। पूरी क्रीम को आपको स्किन में एब्जॉर्ब करनी है और फिर ओवरनाइट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। सुबह उठ के आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है। गाइस सेवन डेज़ तक आपको इस रेमेडी को बराबर यूज़ करना है और सेवन डेज़ बाद में आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएगी और आप देखकर हैरान हो जाएंगे, आपके चेहरे पे फेशियल वाला ग्लो नज़र आएगा। ये देखिए गाइस, मेरी स्किन पे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट आपके सामने है। मेरी स्किन बहुत ही ज़्यादा टाइट हो गई है और बहुत ही ज़्यादा ग्लो कर रही है। आप एक बार इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। जब आप एक लाइक देते हैं तो मुझे उससे मोटिवेशन मिलता है। और मेरे चैनल को आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी SUBSCRIBE करके मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाइए, ताकि मेरी यूट्यूब फैमिली और बड़ी होती चली जाए। मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट और अमेजिंग रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय।